C, I, E, T, N, C, E, R, T दोरा प्रस्तुत है कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का सत्रवा पाठ चिठी आई है यहाँ एक चिठी का चित्र है यह चित्र रीना की एक चिठी है जो उसने एहमद अली को लिखी है चिठी में लिखा है एहमद तुम बताओ कैसे हो हम सब दोस्तों को तुम्हारी याद आती है आशा है छुट्टियों में तुम अगर तला आओगे सभी बड़ों को प्रणाम तुम्हारी रीना और एहमद अली का पता है एहमद अली मकान नमबर पंद्रा ब्लॉक सी मालविय नगर नई दिल्ली तो अब सुनते हैं पाठ मैं हूँ एक चिठी कागस कलम से लिखी चिठी जो रीना ने अपने दोस्त एहमद को लिखी मुझे पत्र पेटी में डाला डाकिये ने मुझे निकाला और निकालकर एक बड़े से थैले में डाला मैं हो गई डाकिये की साइकिल परसवार और पहुची डाक घर वहां मुझे थैले से निकाला और निकालकर एक जोर का ठपा लगाया ठपपा था अगर तलाका जहां से मेरा सफर शुरू हुआ ठपपे के बाद पहुँची मैं दूजरे बड़े थैले में इसमें थी अनेक वो चिठियां जो जा रही थी दिल्ली डाक घर की लाल गाड़ी से पहुँची मैं रेल वे स्टिशन वहां मैं चड़ी दिल्ली जाने वाली रेल गाड़ी में पांच-छे दिन के लंबी सफर के बाद मैं दिल्ली पहुँची वहां के डाक घर के पते के अनुसार फिर से हुई मेरी छट आई और फिर लगा ठपपा इसके बाद डाकिये ने मुझे पहुचा दिया एहमद के घर यहां रीना की चिठी के सफर को चित्रों में दिया गया है पर ये क्या सारे चित्र आगे पिछे हो गए हैं? चित्रों का सही क्रम बताओ पहला चित्र है रीना चित्र को लेटर बॉक्स में डाल रही है दूसरा चित्र है डाक घर में डाकिया चिठी पर ठपा लगा रहा है तीसरा चित्र है चिठी को दिल्ली वाले थैले में रखा गया है चौथा चित्र है रीना चिठी लिख रही है पांचवा चित्र है डाकिया चिठी को घर पर पहुचा रहा है अगले चित्र में डाक घर में एक महिला चिठी को अलग-अलग धेर बना रही है आखरी चित्र में एहमद चिठी को पढ़ रहा है एक चिठी रीना ने एहमद को लिखी अब एक चिठी तुम अपनी कक्षा में किसी दोस्त को लिखो चिठी के उपर दोस्त का नाम जरूर लिखना सबने चिठी लिख दी, पर डालेंगे किस में? चलो कक्षा के लिए एक पत्र पेटी बनाए एक जूते का खाले डिबब लो डिबबे पर लाल रंग करो या लाल कागज चिपका दो अब डिबबे के ढकन को कैंची से इतना काटो कि चिठी अंदर जा सके लो हो गई तयार पत्र पेटी तुम सब अपनी अपनी चिठी इसके अंदर डाल दो और इंतिजार करो अपनी अपनी चिठीयों का अब एक बच्चा डाकिया बने वह पत्र पेटी से चिठीया निकाले और सब बच्चों को बाटे अच्छा लगा दोस्त की चिठी पढ़कर जैसे तुमने अपने दोस्त को चिठी लिखी वैसे ही तुमारे घर पर भी रिष्टेदार और दोस्त चिठीया भेजते होंगे तुम घर से कुछ चिठीया लाओ और देखो देखा कितनी अलग-अलग प्रकार की चिठीया होती हैं तुम्हें इन चिठीयों में क्या अंतर दिखाए दिया किन-किन चिठीयों पर टिकेट लगे हैं क्या सभी टिकेट एक जैसे हैं उनमें क्या-क्या अंतर हैं क्या तुमने चिठीयों पर डाक घर का ठपा लगा देखा है कुछ अलग-अलग तरह के टिकेट इखटे करके चिपकाओ तुम्हारी चिठी तुम्हारे दोस्ट के पास कैसे पहुँची? क्योंकि लिखा था उस पर उसका नाम, उसका पता यहाँ एक पोस्ट कार्ड का चित्र है, तुम भी अपना पता लिखो रीना की चिठी तो रेल गाड़ी से दिल्ली पहुँच गई पर जब रेल गाड़ियां नहीं थी, तो दूर जगाओं पर चिठीयां कैसे पहुँचती थी? डाक घर की सैर अगर स्कूल या घर के पास डाक घर हो, तो वहाँ जाकर देखो कि चिठीयां कैसे आती जाती हैं, वहाँ क्या क्या चीज़े हैं, उनकी क्या कीमत है? रीना ने जो पोस्ट कार्ड उप्योग किया, क्या तुम उससे भारत के बाहर अपने दोस्त को संदेश भेज सकते हो? डाक घर में अन्ने क्या-क्या काम होते हैं? पुराने जमाने में चिठीयां कैसे पहुँचती थी? बच्चों को भुजर्ग से पता करने को कहें रजिया और उसकी आपा आपस में बात कर रही हैं रजिया कहती है, जानती हूँ आपा, आज कक्षा में हमने चिठी के सफर के बारे में सीखा मैं भी नानी जी को चिठी लिखूंगी आपा बोली, तुम चिठी लिखो, मैं जा रही हूँ उन्हें फोन करने, चलना है तो चलो ये क्या, रजिया और उसकी आपा चिठी को लेकर क्या बात कर रहे हैं? रजिया और आपा निकल पढ़ी फोन करने, गाओं की एक दुकान पर आपा ने फोन का नंबर लगाया, दोनों ने नानी से बातें की, दुकानदार को पैसे दिये और खुशी-खुशी घर लौट आई तुमने फोन कहां-कहां देखा है? तुम फोन पर किस-किस से बात करते हो? तुम्हें चिठी लिखना या फोन करना दोनों में से क्या ज़्यादा अच्छा लगता है? फोन भी अलग-अलगतर है क्यों होते हैं तुमने जो फोन देखी हैं, उनका चित्र बनाओ इन टेलेफोन से क्या-क्या काम हो सकते हैं? अपना फोन बनाओ इसके लिए चाहिए दो माचिस की खाले डिबियां या आइसक्रीम के कप और धागा दूनों माचिस की डिबियों में छेद करो एक डिबि के छेद में से धागा निकाल कर गांठ बांदो धागी का दूसरा सिरा दूसरी डिबी के छेद में से निकाल कर गाठ बांदो बन गया तुमारा अपना फोन अपने एक दोस्त को फोन का एक सिरा कान में लगाने को कहो और दूसरा तुम अपने मुँँ पर रखो ध्यान रहे कि धागा खिंचा रहे कहीं चुए न, शुरू करो अपनी बाते तुम अपने लिए एक फोन डिजाइन करो इसकी खास बातें बताओ हमने चिठी भी लिखी, फोन भी किया बताओ कि चिठी और फोन में कौन सी बातें एक जैसी हैं और कौन सी अलग यदि डाग घर ना हो, तो संदेश पहुचाने के और कौन-कौन सी तरीके हैं चिठी आई है अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का ये पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली, भारत